लिखी बल्प से उगने वाला एक सुन्दर सा प्लांट भी कह सकते हैं लीप्स देखिए अच्छी है न और यह बल्प से असानी से उग जाते हैं और समर्स में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं तो आज का टॉपिक मेरा एक बल्प से उगने वाले जो बल्प के थूपते हैं उस प्लांट के उपर इस पौदे के उपर है तो वीडियो को पुरा देखेगा इस किप मत करेगा तो आज का टॉपिक है देखे रजनी गंधा रजनी गंधा के आप बड्स देख सकते हैं और यह मैंने बल्प से ग्रूप कर रहे थे और फर्स टाइम मैंने ग्रूप कर रहा है रजनी गंधा को मैंने फर्स टाइम अपने गार्डन अर्या में लगाया है और आज जुलाई के तीन तारिख है और शायद मेरे को वीडियो अपलोड करने में एक दो दिन का टाइम हो जाए तो मैं आपको सिल्प डेट बता देरी हूं आज दिलाई के तीन है और अर्ली मॉर्निंग हो रहा है पांच बजे में सुवे सो देखे तो मैं वीडियो शूट कर रही हूं क्यों इस तरह से आपको पता है रजली गंदा के पर बहुत सारे गाने भी बने में तो आइटिंक इसकी खुश्मु बहुत सुंजर हो भी रजली गंदा की तो मुझे यही लगता है और रजली गंदा मैंने ग्रो करा और यह मैंने बल्फ थे ओनलाइन पर्छेस करे हैं और फर्स टाइम मुझे अच्छा जल्ट मिला यह मेरे बांतनी गार्डन में रखे हैं और कुछ मैंने टैरस में लगाए हैं वहां भी बट्स आ रहे तो आप देख सकते हैं कितने सारी बट्स आ देखे बस खिलने वाली हैं तो यह खिलेंगे तो मैं दिखाऊंगे आपको किस तरह से खिले में यह देखे एक उसमें गिन सकते हैं आप ए बन टू थी फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टैन एलेवन ट्वेल थर्टिन फॉर्टिन फिफ्टिन तो इसी आती है देखे इस्टिक जैसे आई ऐसी दी और इस नहीं रजनी गंदा के बड्स आये देखे पूरे देखे लिए तो मेरा बहुत मन्ता रजनी गंदा के प्लांट्स मैं लगाँ अपने घर में तो एक तरह से कहलेगे मेरे विश्लिस्ट में था ये तो फर्स टाइम मैंने ग्रो करा तो और हो गया जल्ट भी अच्छा मिला और इसको मैंने बैनाना पील का फ्रेटिलाइजर भी दिया था क प्लावरी प्लांट्स को तो देखे कितने अच्छे वर्स आ रहे हैं और ये खिलेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा और दिनी मिनी से बहुत अच्छी खुश्पूदी आती है रजनी गंदा है तो आप पोट का साइस भी देख सकते हैं 10 इंच का पोट ही है ये आज का टॉपिक था में रजनी गंदा एक ये देखे ये तो थोड़ा पड़ा पोट से मेरा इसमें मैंने बहुत सारे ग्रोव करें रजनी गंदा के वल्फ तो ये देखे इसमें फ्लास आने स्टार्ड होगें बड्स पर गया है ये बस ये तो लग रहा है कि जैसे आज ही खेल जाएंगे इस तरह से होता रजनी गंदे कई लोगों ने तो देखावा कई लोगों ने सकता है नहीं जो कराओ कराओ का मेरी तरह फॉर्स टाइम भी ग्रोव कर रहे होंगे या नहीं कराओ का तो ग्रोव कर लीजिए ये देखे अराम से लग जाते हैं और इसकी लीफ्स भी ऐसे भी लगे वी तो बहुत सुंदर लग रही हैं ये देखे बड़ सी ओपन ही होने वाले तो आज का टॉपिक था मेरा रजनी रंद्रा का प्लांट जो की बल्प से उग जाते हैं और एक पॉट में आप चार से पाँच बल्प लगा सकते हैं अगर पॉट का साइज थोड़ा बड़ा है तो जैकि देखिए पॉट का साइज बड़ा है तो इसमें मैंने 5-6 बल्प लगाए हुए और सभी बल्प थोड़ा जो हैल्दी बल्प होता है उसमें जल्दी बड़ सा जाती है अब यह औरों में तो नहीं आ रही एक ही में आई हुई है और उधर भी एक में ही आई हुई है तो कुछ बल्प स्क्राब भी हो सकते हैं और दोनों को मैंने बनाना पिल का फटिलाइजर दिया था जिन पहले तो बनाना पिल का फटिलाइजर बहुत अच्छा रहता है जो इसके छिलकों से बनता है केली के छिलकों से अराम से बन जाता है बनाना पिल का फटिलाइजर तो आप इसको लिक्वीड में तयार कर सकते और अपने चितने भी फ्लाविक प्लांट से उनने दे सकते हैं अराम से. तो थैंक्स पर वाच्चिंग और आज के लिए बस इतना ही अगर आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो बहुत बहुत शुक्री आप लोका और प्लीज इसी इदा सपोर्ट करते रहें उसकी से एंस पर वाई फिर मिलते हैं उस नए इस दान के साथ और एक नई जानकरी के स कर वाई च्वाँ किसी दिलनके थे लुड आए गर नाज्ट करते हैं टो डे भान वान आ ऱबको, किसी देता है..